चंकर के शिवलिन को बनाने के लिए मिख्टी कहां की होना चाहिए? किस जगहां पर बनाना चाहिए? मिख्टी में केसा जल मिलाना चाहिए? जब शिवलिन का निर्मान करें संकर के शिवलीन को जब बनाए तो सबसे पहले कैसे बनाए उस तक का विधान्शु महा कुरान में और लिंग कुरान में कहा ना क्यारे की मिट्टी हो क्यारा मतलु mı समझे है जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करीं गोई हो एसी जगहां का कोई भाग मिट्टी का लाएगा जहां कोई गंदगी ना है क्यों महापुराण को कत्था करें देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कत्थाएं आप लोग सुने हैं उसमें का इस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तयार करा जाए उसका विधान बढणन नहीं कर पाए परंथु आज कत्ताने लिए तो अ क्यारे की मिट्टी मतलब जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी दियो एसी जगा की मिट्टी को लेकर जाए और मिट्टी को लाने के बाद थोड़ा पानी का सीचन कर दें अगर ये जल नहीं भी है, अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर थोड़ा सा दूद डालकर मिल्टी का सीचल, दूद भी नहीं है, तो एक पेल-पत्री जल के अंदर डालकर उस पानी का सीचल, निए मिप्ति का तल्प बनाना है तो मिप्ति अगर एज दिन पर लिलाए हो तो उसी दिन जलका सीचन होना चाहिए निए कि जिद दिन बनाएं तो अपर मैटी पर कानीक सीत चान बहले का जादा मत दालो इपर जबार कि अलोग 15 आठ बाद बनाँ और मेटी, की अलें, अलोड़ा जोगी एक जी फितन, ब्रस द्रहें कगे फोड़ा, ढार फूक्ति थाद बता ल्画 007 को तीन दिन बादा बना उस त्समें पर क्या सिचन उस ओ leading कि पिर जिस दिन शिवलिंग का निर्माण करो उस दिन नातहां में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म महुरत में मिट्टी को गला दूँए कि पानी से गलाना है उसका भी प्रमानक के निर्मान करना है है तो अपने पानी का मत्का होता है हंडा होता है घर भरसोई घर में जहां पानी भरत रखते हो उसके नजदीक में एक तलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंदरा मिने बीस मिनिट पर वो पानी वहां रखा होना चाह एक समय के लिए एक छण के लिए हमारे रसोई घर में प्रवेश करते हैं इसलिए रसोई घर को तुम पूरे घर को स्वच्छ रखो ना रखो पूरे घर को तुम साफ रखो ना रखो पर रसोई घर एक तम क्लीन होना चाहिए साफ होना चाहिए आज के जमाने में तो घर ग तो यह घर को पोछा जाता है मिक्टी का होता था तो भी उसको पुता लगाते हैं तो पहला क्रम पार्थी शिवलिंग का निर्वान सावन के महीने में अगर आप शिवलिंग बनाते हैं तो नियाम ध्यान करते हैं क्या करना है मिट्टी को लाना है जल का छीटा जरूर देना घर में लेकर आए और जल का छीटा होना जरूर दो दिन तक तीन दिन तक मिट्टी रखी हुई है और उसके बाद अगर अपने पानी का छीटा नहीं दिया है और आपने डारेक्ट मिट्टी को गला दिया और उसके कि विच्वे को जब बनाओ तब उस मिठी को जो खलास आपने घर में रखा है चावल का दाना रख कर प्लेटके ऊपर आरथाक उसलिका जल न थोड़ा सट डाले क्यों डाला जाका इस किया अजब उस कलष। अच्छण का भाव जाता है अनपुर्णा का भाव जाता है घर में लुंकर्णी का भाव जाता है। का जनती है का लिए ऊच्छद के लिए रसोई घर में तींए कभव। कर दाए तो जाती है तो नुक्ति पवित्र हो जाती है कि अधिपती कर ने लुए निर्मित करने हैं को कि अधाने गुट जो पहले शिविलिंग के निर्मान को एसे करना मिट्टी में दगाला दिया पानी में सबसे पहले शिविलिंग बनाने से पहले पात्र को शिया पहले अधर जो होता है इसके नीचे बहुत रहे हैं कि यह रखना है एक बेल शंकर को जहलने के लिए कोई साध्यारण नहीं है पात्र जिसके जहला जाए स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप संकर के शिवलिन का अंधरमाण कर रहे हो कोई साध्यारण में इस विदेश्वर आप देश्वर सहीता के अंत्रगत करें कि ब्रह्मा रो विष्णू ब्रह्मा ऊपर जा रहा है बग्वान विष्णू नीचे जा रहे है तो पता नहीं कर पर कि यहां चरण का पर वो विष्ष्वर आप इसको जाने है पर तिक बेल पत्र बेल पत्र भी शिदा भाद और इस बेल पत्र की जो दंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है खाली के उपर जब आप शिवलिंग का अंदर बाने है इसके उपर दलाई में मिठ्टी है वो डालगेजी और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरू का भाद सबसे नीचे की जलाधारी में दाख है कि यह बनाने के बाद उसी शिवलिंग के फास्त और मिट्टी डाल लेजिया फिर जलाधाने का निर्मित हो गई शंकर जी का संपूर्ण परिवार शिवलिंग में रहताया अपको पहले निकुड़ अगवान भूत अडिपती भूतेश्वर बगवान इस्विका संपूर्ण परिवार शिवलिंग में पहले रिकर्णा ने कहां आज फिर आपको वर्णन कर देते हैं जैसे यह जलाधारी है गोल जहां पर भगवान शंकर का शिवलिंग रखा है यह पारवती जी का हस्त कम जहां से पानी नीचे गिर रहा है इसके राइट भाग में श्री ग इसमें जो एक मोटी सी लाइन होती है जलाधारी में वो पारवती जी के सुंदर पुत्री अशुक सुंदरी का स्ति शंकर जी के उपर तिकोनी रखी रेती है उसके उपर से जल बूंद बूंद नीचे गिरता है यह पानी बूंद बूंद नीचे गिरता है यह आप कलस से चप्ण जेल चड़ाते हो तो पानी । संकर भगवान की पैंच कुत्रिया गश्रा समरिवारी दो तली और नीन। को कश्य के परिवार में और यौन मेरनिकर बिश्पलाइब के वीियं है टिक्रीन पर ंर्फक्टिम अब popular Кउर्ची परिवार में आपको गनेजी की पूजन अलग करने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, संकर के परिवार में पार्वती जी की पूजन अलग करने की जरुवत नहीं है, संकर का परिवार संकर के शिबलिंग के साथ में उस जलाधारी में संपोर्न परिवार संकर का विराजमा है, संपोर्न पूरा परिवारे मारा फिर वोई बात आई ध्यान दीजेगा जिस व्यक्ति को नींद ना आवे रात्री को सोते समय टेबलेट खाने की जरुवत नहीं संकर भगवान की पाच पुत्रियों का नाम लीजिए जया हाथ में जल लो पलंग पर बेठो जल हाथ में लिया जया आच मनबर चामली बारी इंद दवतली आचमन पंड़ फोर्देव यह संकर की जो पाच पुत्रियां है यह ऐसी पुत्रियां है जो निंद्रा देवी को लेकर आती है और हमें लिश्राम का आनन्न सुप्रदान करते है खो हां यदि विवहा नहीं हो रहा है जाता ही नहीं हो रहे है बहुत समय से लगन देख रहे हो विवाई कि नहीं हो रही है ये लड़की एंटावी साल पी साल में दिखर यह नहीं हो रहाकी की साथ में लटीर का अध Alrighty पोलो उसी हल्दी में उसके हाथ जी जिले करवा दो और पीपल के पेड़ पर उसके पात चाहपे करवा दो दीन मन्ने में विवापक का हो जाते हैं इतना अशुक सुंदरी के उस हल्दी का इतना प्रफ तो कि इतना इतना प्रमाणे वाले प्रवान शुक्त के अरय रहना का कुछ साधर है कि अधिक निर्मित अरा शुक्त एक बार सब जितने भी टीव पर बेठे हैं समुक में कथा सुन रहे हैं तो इसको फ्यूट पर सुन रहे हैं एक वर साथ में समझें वापिस निर्माण को शिवलिंग के निर्माण को उसका निर्माण सकसे पेले बेलकत्री बेलकत्री के उपर मिट्टी मिट्टी के उपर रहता है शिवलिंग का निर्माण करा है तो आपको वो पार्थिव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसर्जन होना जरूरी है हाँ अगर कोई शिवरात्री का दिन है तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो हर्ताली का तीज का दिन है पूरी रात रख सकते हो बड़ी तीज है छोटी तीज है आप शिवलिं जल में जल आशे में विसर्जन करें पानी में आपने पात्र को छोड़े उस समय पर ज्यांग दीजिएगा कि शिवलिंग की जो जल की धार जिसका उत्तर की और जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अरधात वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और धाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब डालें तो वो भाग उनको दिखे थोड़ा संदा जागा है पानी में डालते समय और जब वो कामना से अपने शिवलिंग बनाया। वो कामना उस भाक को पानी में देखते देखते बोल कि Liberal मेंकरों की कुछाती आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना और उसकी अराधर ना करते हैं, पूजन भी करते हैं, पूजन भी करते हैं, हमारा काम निकाता है। अंकर के शिवलिंग को बनाने के लिए मिठ्टी कहा की होना चाहिए। किस जगहा पर बनाना चाहिए, मिठ्टी में केसा जल मिलाना चाहिए। जब शिवलिंग का निर्माण करें, चंकर के शिवलिंग को जब बनाएं, तो सबसे पहले केसे बनाएं, उस तक का विधान्शु महा पुराण में और लिंग कुराण में कहा। कियारे की मिठ्टी पर कोई गंदगी ना करी गोई एसी जगहां का कोई भाग मिठ्टी का लाएगा जहां कोई गंदगी ना है कि यो महापुराण की तक तक देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलि अगर जल नहीं भी है तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डालकर मिटी का सीचन अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर थोड़ा सा दूद डालकर मिट्टी का सीचन, दूद भी नहीं है, तो एक पेल पत्री जल के अंदर डालकर उस पानी का सीचन, पेल पत्र भी नहीं है, पीपल का पत्ता डालकर उसका सीचन कर, पर मिट्टी पर घर में लाते से ही, यहन्य कि मिट्टी आ लायो और तुम को शिवलिंग गल नाना है तो मिट्टी अगर यह दिन पे लिलाए हो दो दिन पे लिलायो चाड़ दिन पे लिला यह तो उसी धिन जलका शीचन होना चाहिए है यह निग्यों को ऑनाओ में जादा मत जाए है ऑन पन्दा दिन बाद बना अधिन बाद बना उस समय प्रमिटी का सिचन उसता में कर दो कि अ कि जिस दिन शिवलिंग का अन्यरमान करो तुछ लाता में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म महोरत में मिट्थी को गला दो किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमान उसका भी सास्त्रवन्दन कर है किस जल से गलाया जा है तो यह महापुरान की कथा करती है अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है शाम को आप शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो तो अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होत है रसोई घर में जहां पानी भर कर रखते हो उसके नजदीक में एक तलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को ले कर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा फंदरा म अनिक 20 मिनिट पर वो पानी वहार रखा हो ना चाहिए रसोई घर में अनपूर्णा का निवास होता है परिंडे के पास पित्रों का निवास होता है अनपूर्णा पित्र सब रसोई घर के भीतर धिराजमान होते हैं शास्त्र करता है 33 कवटी देवता एक समय के लिए एक छ रहने के चूली के छूले होते थे तो उसको गीला करकर गोवर को या पानी में उसको गीला करकर करको कपड़े को गीला करकर पूरे चोके और रसोई घर को पोचा जाता है, मिक्टी का होता है, तो भी उसको पोचा लगाते हैं, तो पहला क्रम है, पार्थी शिविलिंग का निर्वान, सावन के महिने में अगर आप शिविलिंग बनाते हैं, सुम्मार को शिविलिंग बनाते हैं, तो नियम ध्यान रखते हैं, क्या क ह्चेटा जरूर देना आए हार में लेकर आए और जलका च्विता ओना जरूर है और उसके बाद अगर आपने पाणिक छीटा नहीं दिया है और आपने ड्रक्त मिट्ती को गला दिया और यह एव पिर इसको पंद रादिन जाए दिन बाद बना उठी में फोड़ा सा डाला जाता है तो ऑव बावणन किया है अग अब भणनन किया गया जब उस खळस्त का जल हम डालते है तो सपलश्में शाओं अद्ट कंट कर दो पितर हो जाती है सबसे पहले शिवलिंग बनाने से पहले पात्र को पात्र जो होता है उसकी नीचे वेलकत मतु अकमाए खेल जिस्के जेल आजालिक में और हाप शंकर के शिवलिंग अंगरमण कर रहे हो ठीक है आप देश्वर सहीता के अंत्रकत पने रहा है कि ब्रह्मा रोविष्णू ब्रह्मा उपर जा रहा है बगवान विष्णू नीचे जाना तो पता निकर पर कि यहा चरण का पर उन्षिश्टा इसको जाने है बगद लेख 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 पर जाने है बेल पत्र भी शीदा भार अगया और इस बेल पत्र की जो ढंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है फाली के उत्तर जब आप शिवलिक अंदर बाद़े इसके उपर जो गलाई में मिटती है वो डाल पीज़े और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिग का सुरुख बनाने के बाद सबसे पहले शिवलिग का सुरुख बनाने के बाद उसी शिवलिग के खासने और मिट्टी डाल लीजिए फिर जलाधारी का निर्मा बनाने के बाद बनाने के बाद उसी शिवलिग के खासने और मिट्ट आपको वर्णन कर देते हैं जैसे यह जलाधारी है गोल यह चरण है यह जो गोल आगे जहांपर भगवान संकर का शिबलिंग रखा है यह पारवती जी का हस्त कम आप जहां से पानी नीचे गिर रहा है इसके राइट भाग में श्री गणेज जी का स्थान लेट भाग में श्री कार्थी के जी का स्थान पीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है जलाधारी में वो पारवती जी के सुंदर पुतरी अशुक सुंदरी का स्थान शंकर जी के उपर इकोनी रखी रहती है उसके उपर से जल बूंद बूंद नीचे गिरता है यह आप कलर से जल चड़ाते हो या आप संगी से जल चड़ाते हो तो यह जो पानी की रहा है यह संकर भगवान की पाच कुत्रिया जया विशहरा शामरीबारी दो तली और देव यह संकर जी की पाच संकर का परिवार संकर के शिबलिंग के साथ में उस जला अधारी में संपोर्न परिवार्ग शंकर का विराज मारे संपोर्न परिवार्ग कुछ भी लिए और फुरा परिवारे मारा फिर वोई बात आई ध्यान दीजिएगा जिस व्यक्ति को नींद ना आवे रातरी को सोते समय तेबलेट खाने की जरुवत नहीं संकर भगवान की पाच पुत्रियों का यह संकर की जो पाच-पुत्रियां है यह ऐसी पुत्रियां है जो निंद्रा-देवी को लेकर आती है और हमें इश्राम का आनन्द सुप्रदान करते हैं कि कि瞎 242 है कि यह दिटका नहीं हो रहा है वही लुन को पर शादी। हो इस चाहि ज्यों कि बहुत समय से परिशान कोला तो मद टेंसे में पड़ गए मदलगर कि साल 20-30 इंद लड़ा लत भागर कुछ मत करो श्क लीम्दिृ आये तो अशुक सुंदरी वाली जो जगा है वहाँ पर हल्दी की साथ बिंदियां लगादो, लड़का लड़की का हाथ उस बिंदी पर रखवादो, उसका नाम कोत्र बोलो, उसी हल्दी में उसके हाथ दिया करवादो, और पीपल के पेड़ पर उस हाथ के पाथ चापे आधों तीन मन्ने में विवापका हो जाते है उसका इतना अशुक सुंदरी के उस हल्दी का इतना प्रमाथ में इतना प्रमाने मारे वाद्मान श्यक्रण के अरा रहाना कबती साधर ना पर निर्मित्परा श्यक्रण एक बार सब जितने भी टीव पर बेठे हैं सम्मों के में कठा सुन रहे हैं एक बार साथ में समझें वापिस निर्मान को शिवलिंग के निर्मान को मिट्टी लाए उस अच्छ जगा की जल का छीटा दिया रखा जब शिवलिंग बनाया तो एक कंड़ पानी पहले सी दो घंटा आता पंडा मिट 20 मि diferença उसको रख दिया उसी पानीशक दिला करा दिला करने के जग उसका निर्मान सबसे पे बेल पत्री बेल पत्री की उपर मिट्टी अब शेख करें और एक बात याद रखना पार्थीव शिवलिंग का अगर निर्माण करा है तो आपको वो पार्थीव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसरजन होना जरू है हाँ, अगर कोई शिवरात्री का दिन है, तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो, हर्ताली का तीज का दिन है, पूरी रात रख सकते हो, बड़ी तीज है, छोटी तीज है, आप शिवलिंग बनाए हो, तो आप पूरी रात रख सकते हो, विशेश कोई उस सब है, स्रामन का महिन पूरी रात रख सकते हैं पर बाती के समय अगर आप शिवलिंग का निर्मान करें तो उसको सूर्यस को होने के तहले आप इसको नदी में जल में जलाशे में विसर्जन करें पानी में अपने पात्र को शिवलिंग को जब छोड़ें उस समय पर ज्यांग दीजिएगा कि शिवलिंग की जो जल की धार जिसका उत्तर की और जल की धार होती है विस STAR-जन करते समय वह जल की धार अड़ात मुथ उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और ढाली इस तरह से पकड़ें कि वह हमको जब डालें तो बहुत भाग हमको सबहें तो यह वह थोड़ा शन्या को पानी में देखते देखते भोल दीजिए वो कामना पून हो जाती इसको करते हैं पार्थिव शुवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराध्रिया उसकी अराध्र हो करते हैं कि बना भी लेते हैं हमारा कामने तो कि अ कर दो कर दो। कि अंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिठी कहां की होना चाहिए किस जगहां पर बनाना चाहिए मिठी में केसा जल मिलाना चाहिए जब शिविलिंग का निर्मान करें चंकर के शिविलिंग को जब बनाएं तो सबसे पहले केसे बनाएं उस तक का विधान शिव महा कुराण में और लिंग कुराण में कहां कियारे की मिठी हो क्यारा मतलु समझ यह जिस मिठी पर कोई गंदगी ना करी गोई हो एसी जगहां का कोई भाग मिठी का लाएं जहां कोई गंदगी ना करी गोई हो देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कठाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मठी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मठी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तयार करा जाए उसका विधान बढ़न नहीं कर पाए पर कंति'm कियारे की मिखत्ती कि मतलब जिस मिखती कोई गंदगी ना करी त्री ठाली को कन भी तो जल के अंदर थोडासा इत्र डालकर मिट्टी का सीचन आगर इत्र भी नहीं है तो एक बेल पत्तर जल के अंदर is a में खीटावि हुद को लिखाली तो झाल चाह दिन पर लिलायों तो उसी दिन चहलिए और पानी चेटा नविली ज्याधा मध डालों ऌंटπως हको? कि अब लेकंगी पंद्रा दिन बात बनाओ और फिर पर मिट्टी का सीचन उस तमय हो जाए कि अ कि जिस दिन शिवलिंग का निर्मान करो उस दिन राताहा में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म मोहरत में मिट्टी को गला देखे। किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमानक उसका भी सास्त्रवण नंतर है। किस जल से गलाया आजा है। यह महापुरान की कथा करती है। अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है, शाम को आप शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो, तो अपने पानी का जो मटका होता है, हंडा होता है, रसोई घर में जहाँ पानी भर कर रखते हो, उसके नजदीक में एक तलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर एक चावल का दाना रखाओ उस जल को ले कर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंदरा मिनिट बीस मिनिट पर वो पानी वहार रखाओ ना चाहिए परिंडे के पास पित्रों का निवास होता है अनकूर्णा पित्र सब रसोई घर के भीतर धिराजमान होते हैं चास्त्र करता है 33 कवती देवता एक समय के लिए एक छण के लिए हमारे रसोई घर में प्रवेश करते हैं इससे लिए रसोई घर को तुम पूरे घर को स्वच्छ रखो ना रखो पूरे घर को तुम साफ रखो ना रखो पर रसोई घर एक्टम क्लीन होना चाहिए उच्ब और नियुक्त कुल स्पया Yum यह ली कि वते जो उत्युला बंद होता था तो किला करकर जिए खानी में इसो this प्रब बबब गिला करकर कंध़ Hallo को रसो लाघकर को एक किला करकर हैं मिक्ठी कर रसो तो तो भी उसको कोथा लगा जब मात हैं तो पहला तक्रम Christmasी का निरवान का न क्या क्या करना है के मिठी तो लाना है चिता जरूर देना घर में लेकर आए और आप दो दिन तक तीन दिन तक मिठी रखी होई है और उसके बाद अगर आपने पानी का छीटा तो हुआ दिया है और आपने मिट्टि को गला दिया और उसके बाद बनाया तो तक पुछ प्रमान नहीं अवाश है नहीं में चार दिन बाद बनाओ कास्ट इमन बाओ अब अविश्चिक पुराण अग्में कर लिया गया बंदन किया गया जब उसक्राइब म अघ्र नगल का भाव जाता है छोवीस घंटे के अठर च्छन के लिए रसोई घर में सूपर्श करोंहें करने के लाएक निर्मित करने के लाएक कि अजय के लिगा अग्षिवलिंग का निर्मान के सबसे पहले शिवलिंग बनाने से पहले पात्र को है अध्र जो होता है उसके नीचे बेलका को शंकर को जहलने के लिए कोई साध्याण नहीं है पात्र जिसके जहला जा सवयं गंगा शिवकी जटा में और आप संकर के शिवलीन का अंधरमान कर रहे हो तुए साध्याण में कि ब्रह्मा विष्णु ब्रह्मा उपर जा रहा है बग्वान विष्णु नीचे जा रहा है तो पता नी कर पर कि यहां चरण का पर उल्षिस्टा कि इसको जाने हुआ कि इसको कि आधर्ण बाववा बेल पत्र भी शिधा भाग और इस बेल पत्र की जो टंडी है वो कृत्तर जीशा में रखना है थाले कि इसको अपर जो गलाई में मिटती है वो डाले जाने और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिक का सुनोप बनाने के बाद सबसे पहले की जलाधानी वने के बनाने के बाद उसी शिवलिक के घासन 이제 और मिट्वी डालने बचल पाद जलाधानीThis जलाधारी निर्मित हो गई, शंकर जी का संखून परिवार शिवलिंग में रहता है आपको पहले लिए करना है, आज खिर आपको बर्णन कर देते हैं। जैसे ये जलाधारी है।